संभल में 24 नवंबर को अचानक हिंसा भड़की या साजिशन भड़काई गई। CCTV फुटेज की शक्ल में कुछ नए सबूत सामने आए हैं। 24 नवंबर का वीडियो उस वक्त का है जब कोर्ट के आदेश से सर्वे करने पहुंची टीम Jama Masjid के भीतर थी और मस्जिद के बाहर की गलियों में हिंसक होती भीड़ नजर आ रही है। Jama Masjid के पास ऊपर से सर्वे करके उतरती टीम देखिए। और इसी वक्त इस वीडियो को हम थोड़ा सा रिवाइंड करते हैं तो नीचे गली की तरफ जाते कैमरे पर ध्यान दीजिए, नीचे पत्थरबाजी चालू दिखती है। पुलिस की टीम पीछे हटती नजर आती है और गली के कोने से भीड़ पत्थर फेंकती दिखती है। मस्जिद के ठीक पास और मस्जिद के ऊपर से बनाए गए इस वीडियो में तीन तरफ गलियां हैं, जहां गली के एक तरफ पुलिसकर्मी दिखते हैं। जब कैमरा घूमता है तो दूसरी तरफ भीड़ सैकड़ों की तादाद में दिखती है और लगता है कि जैसे एक तरफ से पूरी भीड़ इकट्ठा होकर मस्जिद के पास पहुंची है या फिर पहुंचाई गई है। लेकिन सवाल ये कि ये भीड़ सिर्फ मस्जिद में होते सर्वे का विरोध करने आई या फिर मंशा कुछ और थी। इसीलिए वीडियो नंबर तीन देखना जरूरी है। इस तीसरे वीडियो में भीड़ के आगे पत्थरबाजी करते लोगों ने रुमाल या मास्क से अपना चेहरा छिपा रखा है। मुंह छिपाने की कोशिश करते इन्हीं लोगों की तलाश अब पुलिस कर रही है। बड़ा सवाल यह है कि क्या संभल में हिंसा करने वाले सबूत मिटाने का इंतजाम साथ करते चल रहे थे? सीसीटीवी वीडियो से तो ऐसा ही लग रहा है। अब इस वीडियो में देखिए, जहां मस्जिद की छत से वीडियो बनाया जाता देख हाथ के हमले का इशारा करते हैं, जिसकी वजह से वीडियो बनाने वाला पीछे हटता है। अब हिंसा के दौरान का ये वीडियो देखिए, जिसमें कुछ लोग मुंह ढके दिखते हैं। इनमें से पहले ये काले रंग की टी शर्ट पहना शख्स वहां लगे सीसीटीवी कैमरे की तरफ इशारा करता है, तभी मुंह को कपड़े से ढका शख्स भी गौर करता है कि सामने लगे कैमरे में इनका सारा उपद्रव कैद हो रहा है और अचानक नीचे से ये लोग कैमरा तोड़ देते हैं। ऐसा ही एक दूसरे कैमरे के साथ भी उपद्रवियों ने किया, जिसमें पहले हाथ में बल्ली लेकर सफेद रुमाल मुंह पर बंधा शख्स कैमरा तोड़ने की कोशिश करता है। इसके बाद एक और शख्स रुमाल से मुंह ढके हुए आता है, इसने भी फिर बांस मारा जिससे कैमरा हिल जाता है और तब तीसरा ये पत्थरबाज जिसने मुंह ढका है सीधे चढ़कर कैमरा खींच लेता है।
जो निर्दोष लोग हैं उनका कोई डरने का जरूरत नहीं है। हम केवल जो उपद्रवी है, जो हमारा पास वीडियो है, फुटेज है, उन्हीं के खिलाफ कार्रवाई करेंगे। बाकी निर्दोष के खिलाफ किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करेंगे।
पुलिस की रेड्स चल रही है सर अभी कॉन्टिन्यूअस?
नहीं, अभी हमने पहले फोटो आइडेंटिफाई करवा रहा है, हमारे पास वीडियो फुटेज है, उसका फोटो आइडेंटिफाई करवा रहा है, उनके खिलाफ एज पर लीगली विधिक कार्रवाई हम करेंगे। ठीक है, बाकी लोग को तो हम लोग का तो किसी की निर्दोष को कोई डिस्टर्ब नहीं करेंगे।
ब्यूरो रिपोर्ट, UP Tak.